राजस्थान में पाँच विधानसभा सीटों पर उपचुनाव होने हैं। हालाँकि ना तो निर्वाचन विभाग की ओर से अब तक कोई तारीख तय हुई है और ना ही सरकारी स्तर पर इसकी कोई आधिकारिक घोषणा हुई है, लेकिन माना जा रहा है कि आने वाले छह महीने में उपचुनाव होंगे। नमस्कार, मैं शेख जूही, आप देख रहे हैं the Nagari news. Rajasthan की जिन पाँच विधानसभा सीटों पर चुनाव होने हैं, उनमें सबसे अहम सीट मानी जा रही है दौसा। ये वो सीट है जिसे टोंक से दो बार के विधायक Sachin Pilot का गढ़ माना जाता है। Sachin Pilot का दौसा विधानसभा सीट हो या लोकसभा सीट, दोनों से ही पुराना रिश्ता है। इसे पायलट का गढ़ भी इसलिए कहा जाता है क्योंकि उनके पिता राजेश पायलट और मां रमा पायलट यहां से सांसद रह चुके हैं। Sachin Pilot ने जहां विधानसभा चुनाव में मुरारी लाल मीणा को टिकट दिलवाकर चुनाव लड़वाया, तो वहीं लोकसभा चुनाव में भी पायलट ने मुरारी लाल मीणा को टिकट दिलवाकर उनकी जीत में पूरी ताकत झोंकी और मुरारी लाल मीणा ने भाजपा के प्रत्याशी कन्हैया लाल मीणा को करारी मात देकर जीत हासिल की। अब मुरारी लाल मीणा के सांसद बनने के बाद दौसा विधानसभा सीट पर विधायक का पद खाली हो चुका है, जिसके चलते यहाँ भी विधानसभा के उपचुनाव होंगे। वहीं लोकसभा चुनाव के दौरान युवा नेता NARESH MEENA का नाम इस सीट से काफी चर्चा में रहा। NARESH MEENA वही युवा नेता हैं जिसने बारां जिले की अंता विधानसभा सीट पर CONGRESS के दिग्गज नेता प्रमोद जैन की जीत की राह में रोड़े खड़े कर हरा दिया। इतना ही नहीं, विधानसभा चुनाव में जब दौसा से मुरारीलाल मीणा का टिकट फाइनल हुआ तो NARESH MEENA ने एक धार्मिक कार्यक्रम में पहुंचकर भारी बखेड़ा खड़ा कर दिया। वहीं NARESH MEENA ने लोकसभा चुनाव में भी मुरारीलाल मीणा के विरोध में अपना निर्दलीय नामांकन दाखिल किया था, लेकिन सियासी गलियारों में चर्चा थी कि पायलट के एक फोन कॉल के बाद NARESH MEENA ने अपना नामांकन वापस ले लिया था और उपचुनाव का इंतजार किया। हालाँकि नामांकन वापस लेने के बाद वो लोकसभा चुनाव में दौसा में प्रचार प्रसार करने नहीं आए थे, लेकिन अब माना जा रहा है कि NARESH MEENA इन विधानसभा उपचुनाव में CONGRESS के दावेदार हो सकते हैं। लेकिन CONGRESS का एक दूसरा खेमा नहीं चाहता कि NARESH MEENA हाड़ौती की राजनीति छोड़ दौसा में अपनी सियासी जमीन हासिल करे। वहीं सियासी जानकार मानते हैं कि इन उपचुनाव में अगर NARESH MEENA को मौका नहीं मिला तो मीणा समाज दो खेमों में मट जाएगा। एक गुट में यूथ हैं जो NARESH MEENA के समर्थक है, तो दूसरे गुट में वो CONGRESS नेता हैं जो सालों से लोकल राजनीति में सक्रिय हैं। ऐसी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए The Nagari News. शुक्रिया।